नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। दोस्तों, एक अजीब खबर है कि G20 के जो पेपर्स में वसुधैव कुटुंबकम के जिक्र पर अब चीन को दिक्कत है। चीन कह रहा है कि जो वसुधैव कुटुंबकम है यह एक Sanskrit भाषा का शब्द है। तो फिलहाल भारत की हर बात में टांग अड़ाने वाले चीन को अब इस शब्द पर भी आपत्ति है कि भारत इस शब्द का प्रयोग क्यों कर रहा है। यह जो है ना वो महाउपनिषद का Sanskrit का एक शब्द है और इस बार यह G20 का थीम है क्योंकि इसकी मेज़बानी भारत कर रहा है। पिछले महीने, अ, कुछ, अ, आउटकम डॉक्यूमेंट जारी किए गए थे G20 के कुछ ऊर्जा मंत्रियों की मीटिंग में, तो जिसमें उसका जिक्र है। इसके अलावा एनर्जी परि-, जो चेंजेस थे ऊर्जा परिवर्तन को लेकर मेज़बान भारत की तरफ से जो सारांश जारी किया गया था उसमें, उसमें भी इसको जगह मिली है। तो इसी तरह से G20 के बाकी डॉक्यूमेंट्स भी इस शब्द का उल्लेख, अ, जी, बाकी डॉक्यूमेंट्स में भी इस शब्द का उल्लेख कहा है। अब चीन ने तर्क दिया कि जो G20 जो दस्तावेज हैं वो आधिकारिक तौर पर वसुधैव कुटुंबकम शब्द का उपयोग नहीं कर सकते, क्योंकि उसका कहना है कि यह एक Sanskrit भाषा का शब्द है और इस भाषा को यूएन की तरफ से मान्यता दी गई छह आधिकारिक भाषाओं में शामिल नहीं किया गया है। तो फिलहाल जो जानकारी मिली है कि उसके मुताबिक जो ज़्यादातर सदस्य देश हैं इस पूरे मामले पर भारत के साथ हैं। कुछ सदस्य देशों ने तो यहाँ तक कहा है कि यह विषय मेजबान राष्ट्र और इसकी अध्यक्षता करने वाले देश का विशेष अधिकार है। हालाँकि चीन Sanskrit शब्द को शामिल करने पर जरा भी सहमत नहीं था। और जो G20 का सेक्रेटरीट है उसके भी सूत्रों ने बोला है कि, कि चीन एक अवधारणा के रूप में इसका स्वागत करने या फिर इसका समर्थन करने के विरोध में है। तो जबकि सचिवालय को इसका जिक्र करने, मतलब इस शब्द का प्रयोग करने पर कोई आपत्ति नहीं है। फिलहाल देखा जाए तो जो G20 के फाइनल डॉक्यूमेंट्स हैं, आउटकम डॉक्यूमेंट्स हैं, तो उसमें वसुधैव कुटुंबकम की अवधारणा का सिर्फ अंग्रेजी अनुवाद एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य तक दिया गया। इसमें लिखा है कि हम G20 ऊर्जा मंत्री भारत के G20 presidency के तहत 22 जुलाई 2023 को गोवा भारत में एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य विषय पर मिले और प्रत्येक दस्तावेज के लोगो लेटर हेड में Sanskrit के शब्द को वो बरकरार रखा गया। यह सिर्फ एनर्जी ट्रांजिशन G20 का आधिकारिक डॉक्यूमेंट्स नहीं है, इसमें Sanskrit के शब्द को, को देखा जाए तो चुना गया है। अब भारत सरकार ने इसे क्यों चुना कि सरकार की माने तो चीन की हर मीटिंग में किसी न किसी मुद्दे पर कुछ ना कुछ आपत्ति रही है। तो महाउपनिषद का एक श्लोक है, उससे एक मतलब ये निकलता है कि पूरी दुनिया एक परिवार है और इसे प्राचीन ग्रंथों में पाए गए सबसे गहन आध्यात्मिक और दार्शनिक विचारों में से एक माना जाता है।
तो और भारत की तरफ से जो सम्मेलन की वेबसाइट तैयार की गई उस पर लिखा है कि लोगों और थीम मिलकर भारत की G20 प्रेसिडेंसी का एक शक्तिशाली संदेश देते हैं, जो दुनिया में सभी के लिए न्याय संगत और समान विकास के लिए प्रयासरत होंगे। कुछ इस तरह का कॉन्सेप्ट की बात की गई है। अब हम आपको एक रोचक चीज़ बताते हैं कि चीन में भारतीय भाषा Sanskrit लगभग 2000 सालों से भी अधिक समय से लोकप्रिय है और यह भाषा काफ़ी समृद्धशाली है। पेकिंग यूनिवर्सिटी में एक प्रोफेसर हैं बांगवे, उन्होंने कहा कि भारतीय संस्कृति की जड़ Sanskrit चीन में आज भी काफ़ी लोकप्रिय है, जबकि आधुनिक भारत में इसकी प्रगति कम हुई है। उन्होंने ये तक कहा कि जो पेकिंग यूनिवर्सिटी है वो चीन में प्राचीनतम यूनिवर्सिटियों में से एक है और यह Sanskrit की पढ़ाई होते होते इस समय तक सौ साल पूरे हो गए, मतलब सौ साल से Sanskrit वहाँ पढ़ाई जा रही है। तो चीन में संस्कृति के प्रसार का जो श्रेय देखा जाए वो एक चौथी शताब्दी के भारतीय विद्वान कुमार जीवा को दिया जाता है, क्योंकि उन्होंने 2000 साल पहले चीन में रहने के दौरान बौद्ध सूत्रों का चीनी भाषा में अनुवाद करने में मदद की और जो नेशनल टीचर ऑफ चाइना का शाही खिताब भी हासिल किया था उन्होंने। तो आप समझ सकते हैं कि चाइना में भी Sanskrit पढ़ाई जाती है, लेकिन फ़िलहाल विरोध करने का एक बहाना है और बहाना ये है कि हर हालत में क्या करेंगे हम लोग, भारत का विरोध करेंगे। तो देखा जाए तो वामपंथी शासन वाला मुल्क है चीन, लेकिन फिर भी वहाँ पर Sanskrit की लोकप्रियता काफ़ी बड़ी है, योग की लोकप्रियता वहाँ पर काफ़ी बड़ी है। तो देखा जाए तो ये बहुत महत्वपूर्ण है कि कि इस प्रकार की खबरें आ रही हैं कि भारत का विरोध करा जाएगा क्योंकि भारत ने एक Sanskrit शब्द को चुना है, जबकि वो खुद चीन में भी Sanskrit की पढ़ाई होती है। एक और विद्वान थे छठी शताब्दी में, बौद्ध भिक्षु जियान जांग ने भारत की यात्रा की थी और सत्रह साल तक भारत में रहे और उन्होंने वहीं पर Sanskrit भाषा सीखी और उसके बाद वो चीन पहुंचे। उसके बाद तो कई भिक्षुओं ने भारत की यात्रा की और प्राचीन भारतीय चिकित्सा पद्धति का ज्ञान भी लेके गए। और चीन की पीकिंग यूनिवर्सिटी में Sanskrit के लिए एक अलग विभाग भी है जिसमें साठ से ज़्यादा लोग Sanskrit पढ़ते हैं। और Sanskrit को बढ़ावा देने के लिए वहाँ के एक प्रख्यात इंडोलॉजिस्ट हैं जी जियालिन, इनको Sanskrit को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार ने पद्मश्री से भी नवाजा है। और संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा इक्कीस जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस घोषित करने के बाद से चीन को लोगों में, चीन के लोगों में Sanskrit सीखने की इच्छा बढ़ी है। तो आप समझ सकते हैं कि Sanskrit को चीन खुद अडॉप्ट करे हुए है, लेकिन फिर भी वो विरोध कर रहा, तो विरोध का तो कोई भी बहाना हो सकता है। फिलहाल विरोध Sanskrit का नहीं है, विरोध भारत का है। नमस्कार, जय हिंद।